तुम लोगों की इतनी जुर्रत हमारे पीच में आ गए जेल जाते वक्त ये हथख़डियां तुम दोनों के हाथों में आखिर तुम हो कौन हम कौन होते हैं बै क्या बॉलवर्ट में हो गई है पोटेंशल एक्टर्स की कभी QSR के ने चुड़ा टॉलवर्ट के मेकर्स और कास्ट को क्या किंग खान ने लिया है सही टी सीजन हेलो फ्रेंड्स मैं शुरती दूबे और आप देख रहे हैं बॉलिक्राद स्टूडियोज साउथ की सूपर डिलक्स स्टार विजए सेठा पुट्टी बॉलवर्ट में अपना डेब्योट किंग खान के साथ करने जा रहे हैं SRK की अपकमिंग फिल्म विजए सेठा पुट्टी में विलेन के रूप में नजर आएंगे इसके साथ ही साउथ की सूपर हिट अक्ट्रिस नैंतारा भी फिल्म के लीड रोड में है और एटली कुमार के बारे में तो क्या ही कहने जब भी जवान मुवी का जिक्रफ होता है तो एटली कुमार का नाम आना तो बिल्कुल जैसे तैही है पर SRK ने अपनी इस अपकमिंग फिल्म के लिए साउथ का रूप कर लिया है वो जो साउथ के क्रियेटर्स और एक्टर्स को ही अपने फिल्म में कास्ट कर रहे हैं क्या उनका बॉल्वूड के टैलेंट पर से विश्वास उठ किया है क्या अपनी कमबैक फिल्म के लिए SR के बॉल्वूड एक्टर्स को नहीं मांते पोटे आपके दमाब में भी इस सारे सवाल आ रहे होगे तो आपको बता दे कि अगर आप 5 से 10 साल पीछे देखेगे तो साउथ के फिल्मों को सिर्फ एक मसाला फिल्म ही सबझा जाता था जिसमें एक्स्ट्रीम एक्शन सीक्वेंसिस तिशू तिशू और टेपिकल मसाला फिल्मों का फॉर्मूला होता था पर बीते पास से 10 सालों में टॉलवूड बॉलवूड से भी उपर उपर निकल चुका है आज के तरीके में 10 में से 6 टॉप ग्रॉसिंग फिल्म साउट की है और अब पायन इंडिया से बढ़कर साउथ इंटरनेशनल मार्केट पर भी जा रही है बाहुबली, KJF और RRR जैसे फिल्मों को किसी इंटरोडक्शन की जरूवत तो बिल्कुल नहीं इससे ना सिर्फ इंडिया भर में बलकि पूरे वर्ल में अपनी काम्याभी का डंका बजा दिया है KJF और PUSHPA के डायलोग से बच्चा बच्चा वाकिपर बहुबली को किस से बारा ये ट्रेंड भी खूब चला और PUSHPA की वियर्ड आइकॉनिक वाक पो ट्रेंड तो उसका सेलिब्रिटी से फॉलो कर रहे है ये कहना गलत बिल्कुल नहीं होगा कि टॉलवूड अब बॉलवूड से भी टॉल टॉल हो गया है ऐसे में बॉलवूड के किंखान का अपनी कमबैक फिल्म के लिए साउट का रुख लेना काफी समझदारी वाला डिसीजन है अगर आप बॉलवूड के ज्यादा तब रॉसिंग फिल्मों को देखेंगे ये जरूर पाएंगे कि अधिकतर साउट की ही कौपी है है ना जैसे लाउडी राठोर, सिंगम, वांटेट, एटीसी, एटीसी और इजिनल गॉलवूड फिल्म में बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह पेट रही है या फिर ओडियंस में वो अपनी चाफ छोड़ पाने में असफल रही है पर चाहकर भी गॉलवूड के जिया बहु बली या पुश्पा जैसे फिल्म प्रियेट कर पाने में कम्याब नहीं हुपा रहा इसका एक ही सॉलिशन था और वो था साउट की मेकर्स की गॉलवूड में एंट्री इसलिए एसार के ने भी यहीं किया उन्होंने फिल्म के डिरेक्शन, सॉंग, सिन्नमेंट रॉग उफिस से लेकर कास्ट इस तक साउट के स्टार्स को लिया विजस एठा पुट्टी के एंट्री ने इस बात पर बिल्कुल मुहर सी लगा दी है कि बॉलिवूड का चाम अब हो रहा है, खतब और धीरे-धीरे टॉलिवूड का पर्चम लहरा रहा है पर एसार के का यह डिसीजन होगा सही, साबिस या फिर होगी यह गलर डिसीजन, यह तो आलिवाला वक्त ही बताएगा आपको क्या लगता है, आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके तो जरूर बताएगे और साथी साथ हमारे चैनल को लाइक, सबस्क्राइब और शेयर करना तो बिल्कुल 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 ना भूले और मुझे दीजे इजासत, लेकिन आप बले रहे बॉलिग्राट स्टूडियोस के तार नमतकार